नमस्कार, @examsquestions के PYQ video series में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में उत्तर प्रदेश पीसीएस द्वारा उन्नीस सौ बानवे के प्रीलिम एग्जाम में पूछे गए Indian Polity के प्रश्नों का डिटेल्ड एनालिसिस प्रस्तुत किया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, मौलिक अधिकारों यानी fundamentalrights का संरक्षक कौन है? पहला, सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट, दूसरा संसद, तीसरा राष्ट्रपति, चौथा प्रधानमंत्री। जिसका सही जवाब है पहला, सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट। भारत के संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस में मूल अधिकारों को वर्णित किया गया है। यदि मूल अधिकारों का अतिक्रमण या हनन हुआ है तो पीड़ित व्यक्ति उच्चतम न्यायालय में अनुच्छेद बत्तीस के तहत तथा उच्च न्यायालय में अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत अपील कर सकता है। अगला प्रश्न, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन कार्यभार ग्रहण करेगा? पहला, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, दूसरा, लोकसभा का अध्यक्ष, तीसरा, मंत्री परिषद, चौथा, प्रधानमंत्री का Cabinet. जिसका सही जवाब है पहला, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। सामान्यतः राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसका कार्यभार उपराष्ट्रपति संभालता है। यदि उपराष्ट्रपति भी अनुपस्थित है तो उसका कार्यभार सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश संभालेगा। अगला प्रश्न, राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है, मतलब अकाउंटेबल होता है? पहला, प्रधानमंत्री, दूसरा, राष्ट्रपति, तीसरा, विधानसभा, चौथा, मुख्यमंत्री। जिसका सही जवाब है दूसरा, राष्ट्रपति, क्योंकि अनुच्छेद एक सौ पचपन के अनुसार राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है तथा अनुच्छेद एक सौ छप्पन ए के अनुसार राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है, यानी राज्यपाल का पद राष्ट्रपति के दया पर निर्भर करता है। एक तरफ राज्यपाल राज्य सरकार का मुखिया होता है तथा दूसरी तरफ केंद्र सरकार के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करता है तथा राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है, यानी अकाउंटेबल होता है। अगला प्रश्न, राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? पहला, आयु पैंतीस वर्ष हो, दूसरा, पढ़ा लिखा हो, तीसरा, सांसद चुने जाने की योग्यता रखता हो, चौथा, देश का नागरिक हो।
जिसका सही जवाब है दूसरा, पढ़ा लिखा हो। अनुच्छेद अंठावन में राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए व्यक्ति को निम्न अर्हताओं यानी योग्यताओं को पूर्ण करना आवश्यक है। पहला, वह भारत का नागरिक हो। दूसरा, पैंतीस वर्ष की आयु पूर्ण कर चुका हो। तीसरा, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए अर्हित हो यानी योग्य हो। चौथा, किसी लाभ के पद पर न हो। लाभ के पद का मतलब है कोई व्यक्ति केवल इस कारण लाभ का पद धारण करने वाला नहीं समझा जाएगा कि वह राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति या किसी राज्य का राज्यपाल है अथवा संघ या किसी राज्य का मंत्री है। राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु शिक्षित होना अनिवार्य नहीं है, क्योंकि इसका संविधान में उल्लेख नहीं है। अगला प्रश्न, राष्ट्रपति शासन अधिकतम कितने समय तक लगाया जा सकता है? पहला, एक वर्ष। दूसरा, दो वर्ष। तीसरा, छह माह। चौथा, तीन वर्ष। जिसका सही जवाब है चौथा, तीन वर्ष। अगला प्रश्न, Cabinet में सम्मिलित होते हैं। पहला, मंत्री स्तर के सभी मंत्री। दूसरा, केवल Cabinet मंत्री। तीसरा, Cabinet मंत्री और राज्य मंत्री। चौथा, Cabinet राज्य और उपमंत्री। जिसका सही जवाब है दूसरा, केवल Cabinet मंत्री। मंत्री परिषद में तीन श्रेणियां होती हैं, Cabinet मंत्री, राज्य मंत्री व उपमंत्री। Cabinet यानी मंत्रिमंडल में प्रधानमंत्री सहित केवल Cabinet मंत्री आते हैं, जबकि मंत्री परिषद में प्रधानमंत्री सहित Cabinet मंत्री, राज्य मंत्री व उपमंत्री सभी शामिल होते हैं। मंत्रिमंडल का उल्लेख संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में है, जिसमें कुछ संशोधन संविधान के चवालीसवें संशोधन द्वारा किए गए हैं। अगला प्रश्न, किस सभा का अध्यक्ष यानी चेयरपर्सन उस सभा का सदस्य नहीं होता है? पहला राज्यसभा, दूसरा लोकसभा, तीसरा विधानसभा, चौथा विधान परिषद। जिसका सही जवाब है पहला राज्यसभा, क्योंकि अनुच्छेद चौसठ के अनुसार उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, यानी जो उपराष्ट्रपति बनेगा वह राज्यसभा का चेयरमैन रहेगा, अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करेगा। यद्यपि राष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होता है, परंतु राज्यसभा का सदस्य नहीं होता। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है, परंतु उपराष्ट्रपति का कार्यकाल पाँच वर्षों का ही होता है।
अगला प्रश्न, Rajya Sabha के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? पहला तीन वर्ष, दूसरा पाँच वर्ष, तीसरा छह वर्ष, चौथा दो वर्ष। जिसका सही जवाब है तीसरा छह वर्ष। Rajya Sabha पहली बार उन्नीस सौ बावन में स्थापित की गई। यह एक स्थायी संस्था है, इसका विघटन नहीं होता। इसके सदस्यों का कार्यकाल छह वर्ष का होता है तथा इसके एक बटा तीन सदस्य प्रत्येक दो वर्षों में सेवानिवृत्त होते रहते हैं। अगला प्रश्न, यह धन विधेयक है, इसका निर्णय कौन करता है? पहला राष्ट्रपति, दूसरा प्रधानमंत्री, तीसरा लोकसभा अध्यक्ष, चौथा मंत्रिपरिषद। इसका सही जवाब है तीसरा लोकसभा अध्यक्ष। धन विधेयक की परिभाषा संविधान के अनुच्छेद 110 में दी गई है। कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय संविधान के अनुच्छेद 110 के क्लॉज तीन के अनुसार लोकसभा अध्यक्ष द्वारा किया जाता है, जिसका निर्णय अंतिम होता है। धन विधेयक केवल लोकसभा में राष्ट्रपति के पूर्व सिफारिश पर प्रस्तुत किया जाता है। Rajya Sabha धन विधेयक को स्वीकृत या संशोधित नहीं कर सकता, वह केवल सिफारिश कर सकता है तथा इसे चौदह दिनों के भीतर ही अपनी स्वीकृति प्रदान करनी होती है, अन्यथा यह Rajya Sabha द्वारा पारित समझा जाएगा। लोकसभा के लिए यह आवश्यक नहीं है कि वह Rajya Sabha के सिफारिशों को स्वीकार करे। अगला प्रश्न, निम्न में से किसका संबंध चुनाव आयोग से नहीं है? पहला, चुनाव की अधिसूचना जारी करना। दूसरा, चुनाव चिन्ह का बंटवारा करना। तीसरा, चुनाव की वैधता का निपटारा कराना। चौथा, चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराना। जिसका सही जवाब है पहला, चुनाव की अधिसूचना जारी करना। चुनाव आयोग की सिफारिशों पर लोकसभा और Rajya Sabha के चुनाव की अधिसूचना राष्ट्रपति तथा विधानसभा और विधान परिषद की चुनाव की अधिसूचना संबंधित राज्य का राज्यपाल करता है, जबकि चुनाव चिन्ह का बंटवारा, चुनाव की वैधता का निपटारा तथा चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराना चुनाव आयोग का कार्य है। अगला प्रश्न, मेयर का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पहला एक वर्ष, दूसरा दो वर्ष, तीसरा तीन वर्ष, चौथा पाँच वर्ष।
जिसका सही जवाब है चौथा, पाँच वर्ष। चौहत्तरवें संविधान संशोधन के अनुसार अनुच्छेद दो सौ तिरालीस यू में नगर पालिकाओं की अवधि पाँच वर्ष निश्चित की गई है तथा मेयर का कार्यकाल प्रथम अधिवेशन के नियत तारीख से पाँच वर्ष का होगा। अगला प्रश्न, भारत में अस्पृश्यता का निवारण निम्न में से किन उपायों द्वारा किया जा सकता है? पहला, कानून बनाकर। दूसरा, शिक्षा की उन्नति द्वारा। तीसरा, जन जागरण के द्वारा। चौथा, नौकरियों में प्रवेश दिलाकर। जिसके विकल्प हैं, पहला, फर्स्ट सेकंड थर्ड सही है। दूसरा, सेकंड थर्ड फोर्थ सही है। तीसरा, फर्स्ट और सेकंड सही है। चौथा, सेकंड और फोर्थ सही है। जिसका सही जवाब है पहला, फर्स्ट सेकंड और थर्ड सही है। यानी भारत में अस्पृश्यता का निवारण कानून बनाकर, शिक्षा की उन्नति द्वारा तथा जन जागरण यानी जन जागरूकता जैसे उपायों से किया जा सकता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद सत्रह में कहा गया है कि अस्पृश्यता का अंत किया जा सकता है और उसका किसी भी रूप में आचार निषिद्ध किया जाता है। अस्पृश्यता से उपजी किसी भी निर्योग्यता को लागू करना अपराध होगा जो विधि के अनुसार दंडनीय होगा। संसद को यह अधिकार दिया गया है कि वह विधि द्वारा अपराध के लिए दंड विहित करे। इसी क्वेश्चन के साथ इस साल पूछे गए polity के प्रश्न समाप्त हुए। धन्यवाद।